दोस्तों आप कोई भी किसी भी तरह की डिटेल्स लेना चाते हैं, इंक्योरी करना चाते हैं किसी भी युनिवर्सिटी, किसी भी कॉलिज या किसी भी कोर्स के बारे में, आप admission लना चाते हैं कि CV course में या कुछ जानना चाते हैं उसके बारे में तो नीचे description box में हमने link दिया है link पर आप जैसे ही click करेंगे एक form आएगा form को आप fill करें चार ही details है उसके अंदर नाम है आपका आपकी mail ID है, phone number है और किस state से आप हैं और कुछ भी अगर आप special comment में डालना चाते हैं कुछ अलग से जानकरी चाते हैं और कुछ भी आप लिखना चाते हैं जैसे कुछ detail में आप जानना चाते हैं तो वहीं जो box है उसके अंदर अपनी query को आप type करें और भेज दें हमें हम आपसे personally contact जरूर करेंगे और आपके हर तरह के सवालों के जवाब हम आपको जरूर देंगे दोस्तों मध्यपरदेश में हाला कि बहुत सारी private universities हैं बहुत सारी private universities का मतलब आप 43 private universities से लगा सकते हो अभी 2023 में मध्यपरदेश में total MP में 43 private universities काम करती हैं 43 private universities admissions लेती हैं और education provide करती हैं अलग-अलग courses में अलग-अलग councils का approval लेकर अलग-अलग approvals के साथ university कोई भी चलती है कोई भी university जो बनती है उसे UGC का approval लेना होता है मतलब की university अगर UGC की list पर update है मतलब UGC पर listed है तो university मानने है उसके बाद वो बहुत सारे अलग-अलग तरह से councils के approval लेती है तभी university अलग-अलग तरह courses करा पाती है जब भी कोई university बनती है तो normally जो courses मिलते हैं कौन से हैं वो courses जो normally करा सकती है उसके बारे मताऊँगा आगे अपनी वीडियो में कौन-कौन से approvals हैं इस university के पास वो भी मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो में और कौन-कौन से courses चलाती है यह university उसके बारे में भी पूरी information मिलेगी साथ में ही UGC पर इस university को भाभा university जो की मध्यपरदेश भोपाल में चलती है UGC पर आप कैसे चेक करेंगे उसकी भी पूरी information आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तो भाभा यूनिवरस्टी के बारे में जो की भोपाल में इस्तित है मध्यपरदेश में इस्तित है बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तो फिर एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है Distance and Online Education in India और मेरा नाम है विरिंदेवर्मा जिस आप सभी जानते हैं उन्देश-विदेश की Universities, Colleges, उन्गे Courses को Explore & Review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जाना चाते हैं दोस्तो भावा युनिवरस्टी भी उन्हीं सब Private Universities की तरह ही एक University है जितनी Total Private Universities हिंदूस्तान में चलती हैं साथ में ही युनिवर्स्टी के अलावा जो colleges है 50,000 ज़ादा colleges चलते हैं इंदुस्तान में अलग-अलग तरह के courses सब चलते हैं और जो private universities की बात करें तो 400 प्लस universities हैं हिंदुस्तान में और साथ में deemed university 125 से भी ज़ादा है state universities 440 से भी ज़ादा है और साथ में Central University 50 से भी जादा है इतनी सारी Universities हिंदुस्तान में अभी भी चल रही है और बहुत सारी Universities को अलग-अलग तरा के मानिताएं और अलग तरा के Approvals मिलते हैं तो ये ती टोटल हमारी Universities के बारे में मैंने जो आपको बताया भाबा University के बारे में आप ये समझेए कि University पहले तो कहाँ पर इस्तिते आप इसको जान लिजिए जो भाबा University है दोस्तों, बोपाल, मध्यपरदेश में इस्तित है University होशंगबाद रोड पड़ता है, वहाँ पर University ये है ये दोस्तों, युनिवस्टी प्राइवेट युनिवस्टी है, प्राइवेट युनिवस्टी सभी युनिवस्टी इसको जब कोई भी मानने तब मिलती है बट उनके अलावा कोई भी courses अगर युनिवस्टी को चलाने है तो उसके लिए उस युनिवस्टी को concern council का approval लेना होता है अब इस university को सबसे पहले आप check कैसे करेंगे मतलब इस university को भाबा university को आप check कैसे करेंगे कब university ये बनी है तो पहले दोस्तों आप UGC पर जाएए UGC पर साइड डिटेल आपको इस university की मिल जाएगी दोस्तों मैं नहीं बोलता है इस university में आप admission ले या ना ले ऐसे ही किसी की बातों में आप admission मतलेना आप क्या type करेंगे www.ugc.ac.in ये सब type करने के बाद जो interface आपके सामने खुलता है उस interface पर आप देखोगे उपर universities लिखा हुआ है universities में आप जब जाते हो वहाँ पर तो universities में जाने के बाद में state private universities को आप क्लिक करेंगे state private universities को जैसे ही आप क्लिक करते हैं वहाँ पर सभी states के नाम यहाँ पर mention हो जाते हैं सभी states के नाम आजाते हैं दूसरी लाइन में आप देखोगे तो मध्यप्रदेश लिखा हुआ है दोस्तों मध्य प्रदेश पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जितनी भी प्राइवेट उनिवर्सटीज चलती हैं मध्य प्रदेश में सभी के नाम यहाँ पर खुल कर आ जाते हैं टोटल 43 प्राइवेट उनिवर्सटीज चलती हैं मध्य प्रदेश में जो UGC बताता है उनिवस्टी की और उनिवस्टी के बारे में और भी ज़्यादा अगर आप information लेना चाहते हो तो यहाँ पर more details पर आप दोस्तो क्लिक करते हो यहाँ पर तो university की जो details है मतलब university content information नहीं है, VC information नहीं है, registrar information भी यहाँ पर mention नहीं है पर मतलब इसका यह नहीं है कि university है ही नहीं, university यहाँ पर यहाँ पर वो details mention नहीं है, जो details यहाँ पर mention होनी चाहिए थी, university की official website क्या है, bhaba university.edu.in यह university की official website है, और दोस्तों university की website पर जबाब पहुचते हो यहाँ पर, तो आप सबसे पहले आप देखिए कि university के पास approvals कोन कोन से है, कोई भी university के पास approvals होंगे तो ही वो बाक कर पाएगी, university के पास कोन कोन से approvals हैं, सबसे पहले आप जानिए, AICTE के बारे में university mention करती है, अपनी website पर, AICTE के approval की हाला कि universities को जरूरत नहीं होती, colleges को जरूरत होती है, बिना AICTE के approval भी university diploma, b.tech, m.tech जैसे courses को चला सकती है, दूसरा approval की बात करे, dental council of India, मतलब BDS जैसे courses को च चाते हैं, dentist बनना चाते हैं, तो आपको यहां course करना पड़ता है BDS, Dental Council of India इसका approval देती है, university के जो approvals है, उन approvals में university ने Dental Council of India को भी mention किया हुआ है, साथ में आता है PCI, Pharma Council of India, Pharmacy Council of India, दोस्तों Pharmacy Council of India पिछले कुछ महीनों में या साल की बात मैं करू, तोड़ा strict हो गई है, जब से इन्होंने अपना एक exit test भी निकाला है, और आने वाले टाइम में सभी councils लगबग strict होती चली जा रही है, अब वो जो तीज़े पहले चलती थी, वो सब अब नहीं होती कि कितनी भी seats पर university admission ले ले, जितनी seats council अलोट करती है, उतनी seat पर universities अब admission ले सकती है, Pharma Council of India का approval ह university के पास, साथ में ही NCTE जब भी कोई university बीड कराना चाहती है, education से related courses कराना चाहती है, उस university को NCTE का approval लेना होता है, NCTE के मानिता लेनी होती है, वरना वो university उन courses को नहीं चला सकती है, दोस्तो, Pharma Council of India क्या होती है, कब बनी है, कैसे काम करती है, कोई भी council कैसे बनती है, कैसे काम क करती है, कौन को से courses करवाती है, detail video हमने council wise council अपने इसी channel पर बनाई हुई है, आप उन वीडियो को देखेंगे, बहुत हद तक समझ पाएंगे, कि councils काम कैसे करती है, साथ में बार council of India, आप इस university से करना चाहते हो, LLB, LLM, या फिर आप 5 साल की, 3 साल की LLB करना चाहते हो, इस university से करने के लिए, university को बार council of India का approval लेना पड़ता है, university के पास approval है, university ने ऐसा अपने approvals में mention किया हुआ है, साथ में लिखा हुआ है, यहाँ पर महा कोशनल नर्सिंग registration council, यहाँ पर भी university ने अपने आपको mention किया हुआ है, कि university के पास इसका भी approval है, साथ में मध्यपरदे शाषन, यहाँ पर को details लगी है, university की, और भी कुछ छोटे-मोटे approvals, university के पास है, यह थे कुछ वो major, कुछ approvals, जिनके approvals के जरूत पड़ती है, university को, council courses को चलाने के लिए, अब university courses कौन-कौन से करवाती है, programs कौन-कौन से offer करती है, उसके बारे में भी दोस्तों आप जान ल university बोलती है कि हम engineering करवाते हैं, engineering मतलब, diploma, engineering diploma, b-tech, m-tech, यह courses university करवाती है, mention है, pharmacy university करवाती है, university बोलती है कि हम pharmacy में भी admission लेते हैं, मतलब की, diploma in pharmacy, bachelor of pharmacy, master of pharmacy, मतलब की, d-pharmacy, b-pharmacy, और m-pharmacy, जहाँ पाच कुछ detail mention भी की है, university जैसे कि भाबा, pharmacy research institute, भाबा, polytechnic pharmacy, RKDF school of pharmaceuticals, sciences, RKDF institute of pharmacy science, यह कुछ details university नहीं हाँ पर mention भी की है, साथ में ही pharmacy के अलावा जो university course करवाती है, वो ए dental, university बोलती है कि हम BDS में admission लेते हैं, बाबा, college of dental science के नाम से university यह course करवाती है, BDS में admission यह लेती है, इसके अलावा और जो courses हैं, जैसे कि university management करवाती है, BBA, MBA में admission ले सकते हो computer application, BCMCA university से आप कर सकते हो, education में, university B.A.D. करवाती है, B.A.D. में university admission लेती है, बाबा, college of education के नाम से है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, university दोस्तों मैंने फिर आपको बताया कि आप कभी भी किसी university में admission लेते हैं, बहुत अच्छे से पड़ताल करें, university आप जाएं, university को visit करे hostel जाके देखें, university के faculty members जाके मिलें, और साथ में यह भी देखें, जो students अभी फिलाल पढ़ रहे हैं, आपके उस course में जिसमें आप admission लेना चाते हैं, उनका experience कैसा है, तब ही आप किसी university में admission लें, सिर्फ fees को देखकर ना जाएं, ना ही safe or safe लुभावने advertisements को देखकर जाएं, आपके साथ problems हो सकती है, hotel management जैसे courses युनिवर्सटी करवाती है, agriculture में admission लेती है, law में admission लेती है, लल्ब करवाती है, university commerce मरलब become mcom कर सकते हो, sciences में admission ले सकते हो, science जो course होते हैं, BSTK, MSCK, PCM, PCB या फिर honors में, arts में ले सकते हो, BA में, MA में, nursing युनिवर्सटी करवाती है, BST nursing जैसे courses में admission ले सकते हो, library science में करवा सकती है और साथ में paramedical के courses भी university करवाती है साथ में university mention करती है years of experience, 18 साल का लगवग experience युनिवस्टी को है number of students लगवग 37,625 कि आसपास students हैं युनिवस्टी के पास number of institutes, 22 institutes हैं युनिवस्टी के पास साथ में certified teachers कहते हैं 892 हमारे पास certified teachers भी है डॉक्टर साधना कपूर चांसलर है युनिवस्टी की भावा युनिवस्टी की बपाल के हम बात कर रहे हैं अभी कोई भी दोस्तों किसी भी तरह के सवाल अगर आपके दिल में है इस भावा युनिवस्टी को लेकर या कोई चीज जो हम नहीं बता पाए यह बताना बाकी रह गया उसके बारे में भी कुछ आप जानना चाते हैं तो comment box में सवालों को जरूर पूछे अगला वीडियो किस युनिवस्टी पर लेकर आए किस course पर लेकर आए हमें comment जरूर करें ताकि हम उस पर एक वीडियो बना सके आपके doubts को clear कर सके और अच्छा लगा हूँ आज का हमारे वीडियो अपने दोस्तों परेजन परिवार में हमारे वीडियो को share करें ताकि वो भी अपने आपको जानकर बना सके क्या को चल रहा है एजूकेशन के दुनिया में और साथ ही हमारे चैनल को अभी सबस्क्राइब करें साथ में लगा बेल आकर जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की एजूकेशनल वीडियो दोस्तों आप तक पोस्ट सके सबसे पहले हमारे इस वीडियो के साथ बढ़े रहने के लिए